प्राड का बोल बाला लगता है गड़वर जाला दस हजार के आस में एक हजार का दाउं हौकरों से लूट का धन्दा सिकायद के बाद भी नहीं हुआ मन्दा यूं तो फेरी वाले बड़ी मसकत से अपनी आजीव क्या चलाते हैं इनकी इसी दिक्कत को देखते हुए नवी मुंबई महानगर पालिका ने इन लोगों को ददद सजार रुपे सहयोग रास देने का एलान किया है जिन पर कुछ फ्राड की नजर लग गई और उन्हें लू प्रादम भरता है और एक एक हजार रुपे की पावती बनाकर अपनी जे में भरता है जब यह बाद समास से भी प्रभुल महात्रे को पता चली तो उन्होंने महानगर पालिका और कमिशनर से इस बात की शिकायत की महानगर पालिका के कमिशनर और वार अधिकारी इनको एक लेटर लिखित दिया है कि यह बोगस आदमी है यह कोई उन्हें लेडर नहीं है उसका पावती चलनी नहीं चाहिए उसकी पावती लगेगी तो वो फेरी वालों का फार्म बाद होगा उनको 10,000 रुपया नहीं मिल अधिकारों को देने का काम किया है सिकायत के बाद भी फर्जी फेरी वाले यूनियन अध्यक्ष के खिलाफ कोई कारवाई नहीं हुई और इसके होसले बुलंद हो गए फिर क्या था यह फर्जी यूनियन अध्यक्ष बार आफिस के सामने टेवल लगा कर पावती काटने ल फर्जी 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 के कमिशनर के तरफ से कुछ भी मुझे रिफरॉंस नहीं मिला बरकि लेटर देने के बाद में भी यह बालकिसन कोपड़े वाड अफिस के सामने टेबल लगा के परचीप काटने का काम कर रहा था तो फिर मैंने वहां के अधिकारियों को फोन करके के बोला कि आप यह फ्राड यूनिन लीडर को मदद करने का काम करता है तो फिर मैं आपके खिलाप भी अंदोलन खड़ा कर दूँगा तब जाके उसको वहां से हटाने का काम किया सच बुच बड़ी अजीब बात है अधिकारियों को इस फ्रॉड की सुचना मिलने के बाद भी यह फ्राड अनवरत जारी है और आरोपी निर्बाद धरूप से गरीब फेरी वालों को लूट रहा है आखिर जिम्मेदार अधिकारी इस पर चूप क्यों हैं यह समस्ते परे है स्पेसल डेस्ट टीवीवन इंडिया